देखना शुरू कर चुके हैं दी ललन टॉप शो सबसे पहले आज की बड़ी खबर पहली बड़ी खबर आई है पडोसी के घर से सवाल सरकार का है श्री लंका की सुप्रीम कोर्ट वहां के राश्रपती स्री सेना के संसत भंग करने के फैसले को असमवैधानिक बता रही है दूसरी खबर केरल में सब्रीमाला विवाद फिर आग पकड़ता नजर आ रहा है बीजेपी वाले सब्रीमाला में महिलाओं के एंट्री को लेकर प्रोटेस्ट कर रहे हैं कल रात इसी प्रोटेस्ट में एक आदमी ने खुद को आग लगा ली और आज उसकी मौत की खबर आ गई परिशानी एक और भगोड़े व्यापारी की भी बढ़ी है विजे मालिया के बाद बारी मेहुल चौकसी की है जिसके खिलाफ इंटर पोल ने CBI के आग्रह पर अरेस्ट वारेंट जारी किया है पाँच राज्यों में चुना हुए तीन राज्यों मध्यपरदेश, 36 गल और राजिस्थान में बीजेपी को हार मिली और कॉंग्रेस सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी पर असल मुश्किल तो जीतने के बात की थी जब उनके सामने यक्ष प्रश्ने खड़ा हुआ जीत तो गए लेकिन अब मुख्यमंत्री कौन बनेगा कल का पूरा दिन सुक बुगाटों में बीता था कारकरताओं की नारेबाजी धक्का मुक्की खून से लिखे खट फोन कॉल्स के बीच बीता ये दिन आज फैसले का दिन था लेकिन आज भी यही सब होता रहा मीटिंगें होती रहीं दावे होते रहें इतने निर्दली हमारे साथ हैं फलानी पार्टी ने सिर्फ हमारे नाम पर ही समर्थन देने का फैसला किया है इन सब के बीच सबसे सपष्ट संक्यत आया मध्यप्रदेश के बारे में जहां दुपैर के तीन बश्टे बश्टे कमलनात के नाम पर महर लगने की खबरे आने लगी लेकिन जानिये की दिन भर हुआ क्या असल में गुरुवार का दिन राहुल गांधी के लिए भरपूर काम वाला दिन था हाथ में तीन राज्य थे मुख्यमंत्री बनने के लिए जो नाम आ रहे थे वो अशोग एलोट, सचिन पाइलेट, सीपी जोशी, कमलनाथ, जोतर अदित सिंधिया, भूपेश, बगेल, टीयस सिंगदेव और तामरदज साहु जैसे बड़े नेताओं के थे नेताओं का शक्ती प्रदर्शन चालू था, दिल्ली की तैयारियां भी चालू थी परिवेक्षक के तौर पर मद्य प्रदेश में केंटनी, चतीस गर्में मलिकार जुन खड़ गे और राजिस्तान में केसी विनगोपाल जा चुके थे मद्य प्रदेश और आजिस्तान के नेताओं को फिर दिल्ली बुला लिया गया, कुछ नाराज विधायकों के बावजूद विधायक दल में ये सहमत ही बन चुकी थी कि मुख्यमंत्रियों के नाम का फैसला राहुल गांधी ही करें और वही घोशित भी करें इसलिए राहुल गांधी लेताओं के साथ बैट तै करने वाले थे कि कौन बढ़ेगा मुख्यमंत्री लग रहा था कि आला कमान के फैसले के बाद सब कुछ शान्त हो जाएगा लेकिन ऐसा नहीं हुआ जैपुर में घमासान मचा हुआ है भोपाल में सिंधिया के समर्तक नाराज है और रायपुर अनशित्ता से गुजर रहा है इन सब के वीच एक टीवी की भाषा में कहूं तो महा मुलाकात हुई राहुल गांधी और नरेद्र मोदी की होकर भी नहीं हुई जब प्रदेशों में हलचल थी इन सब के बीच राहुल गांधी आज दिली के एक कारक्रम में हिस्सा लेने पहुँचे 13 दिसंबर है संसत पर आज ही के दिन साल 2001 में आतंकवादियों का हमला हुआ था हमले की बरसी पर राहुल गांधी शहीदों को और श्रद्धानजली देने पहुचे इस कारक्रम में प्रधानमंत्री नरेद्र मोदी भी थे तीनो राज्यों में चुनाओ की नतीज़े आने के बाद पहली बार दोनों किसी सारजिनिक कारक्रम में साथ थे ये वही मौके होते हैं जब मीडिया के कैमरे सेकेंड्स में बातें भाबते हैं इस कारकम से ऐसा ही कुछ निकल कर आया कहा गया कि प्रधान मंतरी ने पूर प्रधान मंतरी मनमोहन सिंग से तो दुआ सलाम की कुछल छेम पूछा लेकिन राहूल गांदी और मोधी ने एक दूसरे से बात नहीं की ये सब हो रहा था और मुझे लग रहा था कहीं संसत की तरह है राहूल फिर से लपक के जप्पी न दे दें गनीमत है ऐसा नहीं हुआ अब बात करते हैं कमल नात की जिन्होंने मद्द प्रदेश में कमल को ध्वस्त किया कमाल है कहानी कमल नात की पारिवारिक जणे कानपुर फिर परिवार गया कोलकाता लेकिन कमलनाद का नाम तो मद्ध्रदेश के छिंदवाला से जोड़ता है जहांके वो सांसद है नौ बार के वो सीट जहां आजादी के बाद से कॉंग्रेस सिर्फ एक बार हारी वो भी अपनी गलती से यही कमलनाद का गड़ है यही से कमलनाद की राजनीत में एंट्री हुई लेकिन उसका भी एक किस्सा है साल 1977 इमर्जेंसी के बाद चुनाओ में कॉंग्रेस बुरी तरह हारी इंद्रा गांधी अपना चुनाओ तक हार गई लेकिन ऐसे टेड़े समय में भी छिंदवाला से कर्मिश्रा जीत गए इस वक्त देश में कॉंग्रेस के सांसद उंगलियों पर खास्तों पर उत्तर भारत में गिने जा सकते थे गार्गी उनमें से एक थे लेकिन इस जीत का आख विश्वास कुछ ऐसा कि शेत्र में गार्गी धीले पढ़ने लगे जनवरी 1978 में इंद्रा काडर चुना गया नए लोग आए यूत बड़े नई कॉंग्रेस में संजे गांधी के लोगों का महत्त बढ़ा ऐसे ही लोगों में कमलनात भी थे संजे गांधी के करीबी इंद्रा कॉंग्रेस बनी तो चिंदबाला में अध्यक्ष बने शंकर रावदाड है ये कमलनात के पाले के थे, 1980 में कमलनात टिकट पाने की महत्वा का अंक्षा पोस रहे थे, जब मुरार जी की सरकार ने इंद्रा का अंधी को अरेस्ट किया तब जेले भरी गई थी, इस जेल भराव में गारगी नहीं आये, आये तो अंतिम दिन पहुँचे, कमलनात के पाले को बहाना मि जहां पल्टा, वहां से 24 अकबर रोड यानि की कॉंग्रेस का मुख्याले पास में ही था, खून से लगपत दाढ़े आयोजन स्थल के पास बैठ गए, गारगी शंकर मिश्रा को हटाने के लिए अंशन करने लगे, इंद्रा आईं कहा विचार करूंगी, विचार हुआ तो गारगी शंकर मिश्रा ने दिल्ली में बैठी अपने दोस्तों की मदद से अपना टिकट बचाने की कोशिश की, कमलनात को टिकट फाइनली मिला, छिंदवाडा से नहीं, बैतूल से, लेकिन बैतूल से जिनका टिकट कटा, उन राधा कृष्ण गर्ग ने टेलिग्राम करा इतने है कि कमलनात को वो टिकट छोड़ना पड़ा, और अब टिकट मिला कमलनात को छिंदवाडा से, कहा जाता है कि इंद्रा गांधी प्रचार के लिए जब छिंदवाडा आई तो कहा, कमलनात मेरा तीसरा बेटा है, इसको जरूर जितवाईए, बेटा चुनाव जीत गय लेकिन 90 के दशक में जैन हवाला डायरी का जिन बोतल से बाहर आया डायरीों में एक नाम के एन भी था जिसे कमलनाथ माना गया नतीजा कमलनाथ का टिकट कट गया उनकी तक है उनकी पतनी अलकानाथ 1996 का चुनाव ड़ी 1980 से लगातार कमलनाथ जीत रहे थे अब अलकानाथ जीती 1997 में बिना जाज के ये जैन डायरी वाला मामला पूरी बेशग्मी के साथ रफा दफा कर दिया गया कमलनाथ राजनीती में लोटे और बड़ी गलती कर बैठे अलकानाथ का उन्होंने स्तीफा दिलवा दिया लोग सभा से और भाजपा ने इस बार उन्हें वाक ओवर नहीं देने की ठानी और अपने पूर मुख्यमंत्री सुन्दा लाल पटवा को छिंदवाला के उप्चुनाओं में लडवा दिया कमलनाथ हार गए ये छिंदवाला का किस्सा है जहां हरे रंकी लेंड रोवर में कमलनाथ घूमा करते थे और ऐसी पकड़ बनाई उन्होंने घूम घूम कर कि अब ये शहर कमलनाथ का परयाय बन चुका है कमलनाथ में केंडर में भी बड़े पत सम्हाले नर्सिम मराव सरकार में 1995 से 95 तक परयावण मंत्री रहे 95 से 96 तक कपड़ा मंत्री 2004 में जब UPA प्रतम की सरकार बनी तो वो वानिज मंत्री बने 2009 में सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री बने और इन चुनाव में कॉंग्रेस को जिता कर मुख्य मंत्री बनने की ओर अग्रिसर है सत्य मेव जैते ये सुनने और पढ़ने और गुनने वाले देश में फर्जी खबरों का माया जाल फैला हुआ है जो कभी फर्जी खबर, वाटसेप के जरीए, कभी वीडियो के जरीए परचारित होती है और ललन टॉप करता है उनकी परताल चुनाओं के नतीजे आये और नतीजों के साथ आया खबरों का शोर कल हमने अपनी परताल में आपको दिखाया था कि कैसे हरे जंडे को पाकिस्तान का जंडा बताकर ओसिया सीट की उमिदवार दिव्या की रैली के बारे में जूट फैलाये गया आज हम आपको बताएंगे उस वीडियो के बारे में जो जोदपूर का बताया जा रहा है सबसे पहले आप ये वीडियो देखिए इस वीडियो में कुछ लोग हैं बहुत सारा शोर है लोग तोलफोड कर रहे हैं गाडियों में वीडियो के साथ लिखा है जोदपूर में कॉंग्रिस के आने पर रामराज शेयर करने वाला पेज भी साफ तौर पर भाजपा की तरफदारी करने वाला पेज नजर आता है इसलिए ये पूरी तरह से कॉंग्रिस बना भाजपा की कवायत दिखाई दे रही है आपको बता दूँ कि इस वीडियो के जरिये जोदपूर में तोलफोल की बात जो फैलाई जा रही है वो पूरी तरह जूट है असल में ये वीडियो राजिस्थान का है ही नहीं ये गुजरात के मोर्भी जिले का है हमने मोर्भी में इंडिया टुड़े के साथ जोड़े पत्रकार राजेश अंबलिया से बात की उन्होंने बताया कि 8 दिसंबर 2018 के दिन मोर्भी के कालिका प्लांट इलाके में फाइरिंग हुई फाइरिंग की वजए आप सीरंजिश थी 25 राउंग की फाइरिंग में विशाल भावडिया नाम के 14 साल के बच्चे की मौत हो गई बच्चे के परिवार जन गुस्से में आकर शव को दर्वाजा चौराहे होते हुए सिटी पुलिस स्टेशन ले गई वहां परदर्शन करते हुए भीड उग्र हो गई और आसपास तोड़ फोड करने लगी पुलिस ने लाठिया भाज कर भीड को तितर बितर किया ये वीडियो उसी घटना का है तो मालूं ये पड़ा कि कॉंग्रेस के राज में आते ही वहां कोई तोड़फोर नहीं हुई बलकि ये सब कुछ तो वहां हुआ है जहां भाजपा की सरकार है और बात जब जोद्पुर की होई रही है तो आप सभी को बता दूं कि कभी वहां जाएं तो मिर्ची वड़े खाएं समोसा खाएं और रवणी के लड़ू जरूर खाएं थोड़े मेरे लिए भी ले आएं इतने स्वादेश होते हैं कि आप फेक न्यूज शेर ही नहीं कर पाएंगे क्योंकि आप इन लड़ूओं को खाने में ही व्यस्त रहेंगे और मिठास को महसूस करेंगे अगर आपके पास भी कोई खबर आडियो या वीडियो आता है जिसकी सत्ता पर आपको संदे है तो परताल के लिए हमें भेजिए ललन टॉप में लेट जीमेल डाट कॉम पर चलिए परताल हो गई अब बारी खेल की अब बारी हमारे क्रिकेट से जुड़े किस्से की कल जबाब सुबह जागेंगे तो शायद उठते ही टीवी खोलेंगे और जाने की कोशिश करेंगे की स्कोर क्या है इंडिया और आस्ट्रेलिया के बीच दूसरा टेस्ट मैश शुरू हो रहा है यह मैज खेला जाएगा परत में परत यानि पेस और उच्छाल का परियाए यानि तेज गेंदवाजों के लिए स्वर्ग दुनिया के सबसे तेज विक्टो मैंसे एक क्रैक्स और बाउंस का खतरनाक मिक्स्चर परत को आस्ट्रेलिया के टूर का सबसे कठिन पड़ाव माना जाता है कल से आने वाले पांच दिनों में विराट कोली की टीम इंडिया जो की एक नया सुरूप दिखाई पड़ रही है क्या गुल खिलाएगी हम सब देखेंगे लेकिन अभी हम बात करेंगे उस मौके की जो हम देख चुके हैं वो कारणामा जो पर्त शब्द सुनते ही मेरी आँखों के सामने तैर जाता है सचिन तंदुलकर के शानदार 114 रन इन फैक्ट 18 साल के सचिन तंदुलकर के शानदार 114 रन साल 1991 नवंबर के महिने में इंडियन टीम आस्ट्रेलिया पहुँची थी ट्रेंगुलर वंडे सीरीज के बाद बारी थी इंडिया और आस्ट्रेलिया के बीच टेस्स सीरीज की ये वही टेस्स सीरीज थी जिसमें विक्टोरिया के एक सफेद बालों वाले स्पिनर ने अपना पहला मैच खेला और सालों बाद महान शेन वॉर्ण के नाम के साथ क्रिकेट को अलविदा बोला उसने चार मैचों में इंडिया 3-0 से पीछे चल रही थी पांचमा और आखरी मैच पर्थ में होना था और उस्ट्रेलिया की टीम में मर्व, हुज, क्रेग, मैंगर, पॉल, रॉफिल जैसे कारीगर गेंदवास थे शेन वॉर्ण को उस समय मैच में नहीं शामिल किया गया था यानि की फाइनल 11 में वो नहीं थे क्यों? क्योंकि पर्थ की पेच पर इस्पिनर्स के लिए कुछ खास ना तो तब होता था और ना अब होता है उस मैच के बारे में याद करते हुए सचिन ने विजजन से बात करते हुए बताया था कि वो अपने अगले हर मैच के लिए काफी पंप डप रहते थे उनमें बहुत उर्जा थी और अक्सर उन्हें खुद को रिलाक्स करना पड़ता था असल में ये वो दौर था जब सचिन नए नवेले थे और उनसे कहीं सीनियर खिलारी टीम में मौझूद थे इसलिए उनके कड़ों पर उतनी जिम्मेदारिया नहीं थी जितनी आने वाले सालों में उन पर लाद दी गई थी और शेलिया के खिलाफ सिट्नी टेस्ट मैट में वो एक शतक पहले ही मार चुके थे वो उनके करियर का दूसरा शतक था लेकिन सिड्नी और पर्थ में उतना ही अंतर था जितना सहवाग और द्रिवन्ड की बल्लेबाजी में सिड्नी स्लो विकेट होता है जहांकि इन्वाजों को बैट्समेन से भरपूर जवाब मिलते हैं सिड्नी टेस्ट की एक बात भी मशूर है कि सचित दनलकर जब अपनी रवानी में थे अपनी इनिंग के दौरान तब उन्होंने कवर्स में कुछ शामदार शॉट लगाए और बेहत करीने से पेस अटेक को विफल किया उनकी बैटिंग देखकर बहुत ही खडूस कहे जाने वाले और आस्ट्रेलिया के सबसे खतरनाक बॉलर मर्व हूज ने अपने कप्तान एलन बॉर्डर यानि एवी से कहा था ये छोटा बदमाश तुमसे भी ज्यादा रन बनाएगा एवी उस रोज मर्व की जीवा पर सरस्ती बैठी हुई थी शायद खैर पर्दमे सचिन ने एक और शतक जड़ा 114 रन उस वक्त जब सिद्धू, माजरेक, रजहर, शीकांत, बल्ले से गेंच छुआने में स्ट्रगल कर रहे थे सचिन बैक फूट पर जाकर अपने अंगूठ्यों पर खड़े होकर बाउंस से न केबल डील कर रहे थे बलकि उन्हें बाउंडरी पार भी पहुँचा रहे थे सचिन का कद साड़े पाँच फीट का था बाउंस का मतलब था कि गेंद उनकी चाती के आसपास आएगी इसे उन्होंने इस शांदार तरीके से खेला कि स्टैंड्स में लगभग ना के बराबर भीड को देख क्रिक्ट कमेंटरी के पितामा रिची वेनॉड ने आस्ट्रेलिया के दर्शकों को खूब पोसा उनमें बैक फूट कवर ड्राइग खिलने का विश्वास आ गया उससे पहले वो ये शॉट कम खेलते थे सब्सक्राइब करिए एक और बात अपना और अपनों का हमेशा ही खूब ख्याल रखिए शुक्रिया